Hello friends, welcome to my terrace gardening channel. आज मैं आपको मेरे रबर प्लांट के बारे में बताने वाला हूँ। देखो कितना ब्यूटीफुल लीव्स वाला रबर प्लांट है। ये नर्सरी से एकदम छोटे से गमले में मुझे हंड्रेड रुपीज़ में मिला था, है ना। देखो खाली चार इंच का गमला है और इसमें दो ही पत्ते थे मेरे वहाँ, इसमें ज़्यादा आए। और ये भी देखो कितना बड़ा मेरे वहाँ हुआ है, दस इंच के गमले में है। ये भी पहले ऐसे ही छोटे में आया था और बहुत सारे पत्ते भी आते रहते हैं और लगभग सिक्स सेवन लीव्स मेरे वहाँ आए हैं। तो मैं आज आपको रबर प्लांट के बारे में बताऊंगा और repotting भी हम करेंगे छोटे वाले गमले में से। ये मेरा पुराना वाला है जो एक अलग वैरायटी का है, है ना, almost dark green olive green colour के पत्ते हैं। तो मैंने यहाँ फ्रेंड्स मिक्सचर लिया है और ये जो मेरा रबर प्लांट है, अरे उसमें देखो आप एक ग्रीन के साथ एक क्रीम जैसा कलर का पत्ता है, यानी उसमें वेरिएशन है उसका। और आप देखो इसका मिट्टी तो गार्डन से, अरे नर्सरी से जैसा आया वैसा ही था। अभी मैंने थोड़ा बड़ा पॉट लिया है, ऑलमोस्ट सेवन इंच के जैसा। पांच होल है। देखो नर्सरी वाले का कमाल यही होता है कि बहुत सारे होल होते हैं उनके गमलों में, ताकि वाटर निकल जाए एक्स्ट्रा, वेल ड्रेन मिट्टी रहे। देखो मैंने जो इसमें मिक्सचर डालने वाला हूँ उसको, उससे पहले मैं इसके होल्स में थोड़े स्टोन्स रख दूँगा, है ना। आप मिट्टी का जो स्टोन फॉर्म हो जाता है वो भी रख सकते हो आप। अब ये मिक्सचर मैंने डाल दिया है। रबर प्लांट को मॉइस्चर बहुत पसंद है, तो आप उसे हर रोज़ पानी दीजिए और उसे इनडायरेक्ट सनलाइट चाहिए, डायरेक्ट सनलाइट नहीं चाहिए। सुबह one hour half an hour का डायरेक्ट चलेगा, लेकिन पूरा दिन उसको इनडायरेक्ट सनलाइट चाहिए। मैंने तो मेरा बेडरूम का खिड़की है, बहुत सारे खिड़की है, उसमें एक के मैं इसको रखा है रबर प्लांट्स को हमेशा वहीं रखता हूँ, कैलेथिया को, रबर प्लांट को। अच्छा, इसमें आप ट्राई करो कि रूट्स को डैमेज मत करो, खाली ऊपर ऊपर की थोड़ी मिट्टी मैंने निकाल ली है और इसको मैंने रख लिया। देखो आप जूम करके भी देख सकते हो, यूट्यूब में नया फंक्शन है अभी, जूम करके भी आप वीडियोस देख सकते हो। पूरा इसको आजू बाजू से जो अपना सॉइल मिक्सचर है उससे डाल दीजिए। अच्छा, ये सॉइल मिक्सचर में क्या है फ्रेंड्स, इसको मॉइस्चर पसंद है ना, तो मैंने फोर्टी परसेंट जितना कोकोपीट लिया है।
थर्टी टू फोर्टी आप ले सकते हो। थर्टी परसेंट मैंने मिट्टी लिया है और थर्टी परसेंट मैंने सैंड और वर्मी कंपोस्ट लिया है, पंद्रह पंद्रह परसेंट या जैसे भी आप एडजस्ट कर सकते हो। कोकोपीट क्या करता है, मॉइस्चर को पकड़ के रखता है। राइट तो मेरे, आपने मेरे सारे वीडियो देखे, मोस्टली सारे प्लांट्स में मैं थोड़ा कोकोपीट ऐड करता हूँ क्योंकि मोस्ट सब प्लांट्स को मॉइस्चर रहे, स्पेशली अभी समर सीज़न में वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप पानी मानो डालना एक दिन भूल भी जाते हो तो भी कोकोपीट का मॉइस्चर से प्लांट चला लेता है अपना काम। अभी देखो ऑलमोस्ट पौना लीटर जितना पानी में डालूँगा और आप खाली मिट्टी देखो कितना इजीली एब्जॉर्ब कर लेता है। इसमें मैं फर्टिलाइज़र में भी वर्मी कंपोस्ट डालता हूँ महीने में एक बार, और एन पी के का लिक्विड हंड्रेड एम एल डाल दो आप, बड़ा गमला हो तो टेन इंच का, नहीं तो थोड़ा कम उससे डाल दो। और इनडायरेक्ट सनलाइट दो, बहुत पत्ते आते हैं मेरे वहाँ रबर प्लांट में, देखो ये थोड़े महीने में बड़ा हो जाता है। और मैं हमेशा कोई भी प्लांट का वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसका अपडेटेड जो पोर्शन होता है तो दूसरा वीडियो में मैं इसको एंड में सब बताता रहता हूँ कि देखो लास्ट टाइम मैंने ये किया था, उसका अभी क्या चेंजेस आया है। तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो चैनल ताकि आपको वो अपडेटेड वीडियोस में आप देख पाओ कि भाई छोटे वाले रबर प्लांट का अभी क्या हुआ, या आगे मैंने कोई भी वीडियो रखा है उसका क्या हुआ। इसे देखो एकदम एब्सॉर्ब कर लिया पानी, मैंने आपके सामने डाला और उन्होंने उसने फ्यू सेकंड्स में पानी चला गया, एक मिनट भी नहीं रहा। तो इसे कहते हैं वेल ड्रेन सॉइल, और वो कमाल होता है सॉइल का भी, और नीचे बहुत सारे होल्स होते हैं उसका भी कमाल होता है। तो रबर प्लांट अवश्य लाए क्योंकि indoor plant बेस्ट है, और जहाँ आप बालकनी में भी जहाँ लाइट नहीं आती है सनलाइट, वहाँ भी आप रख सकते हो, बहुत ब्यूटीफुल लगता है। जो रियल में लगता है वो कुछ अलग ही होता है फ्रेंड्स। तो मेरे गार्डन में बहुत सारे वैरायटी के पौधे हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहे, और कमेंट भी ज़रूर कीजिए। तो थैंक यू फ्रेंड्स.